जय हिंद दोस्तों, चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा है on a certain date Pakistan has a success rate of 60% against India in all the ODI played between the two country, they lost the next 30 ODI। वो कहता है कि अगले जो 30 मैच हुए हैं वो पाकिस्तान 30 के 30 हार जाता है in a row to India and their success rate come down to 30। और जो उसका success rate था पहले 60 था, अब कितना हो गया, अब 30 हो गया, 30% हो गया। The total number of ODI played between two countries, examiner ने पूछा है कि दोनों कंट्री के बीच में कुल कितने ओडीआई कितने मैच खेले गए। तो आइए इस क्वेश्चन को एक बार ट्राई करते हैं। देखिए ये मुझे दे रखा है 60%, तो इस 60% को मैं खोल सकता हूँ ना, 60 बाय में 100, इससे मैंने इसको काटा, इससे मैंने इसको काटा, तो मेरे पास में 3 बाय में 5 आ गया। अगर मैंने माना कि टोटल मैच 5 हुए हैं स्टार्टिंग में, तो उसमें से 3 तो मेरे पाकिस्तान ने जीत लिए, और अगर 3 इसने जीते हैं तो 2 किसने जीते होंगे, मेरे India ने जीते होंगे। यानी कि अगर मैं मान लूँ कि टोटल जो मैच हुए हैं मेरे पास में फाइव एक्स हुए हैं, तो उसमें से जो India ने जीते हैं वो कितने जीते हैं आपके टू एक्स जीते हैं, और पाकिस्तान ने जो जीते हैं वो आपके कितने जीते हैं, आपके थ्री एक्स जीते हैं। ये मुझे गिवन दे रखा है। फिर एग्जामिनर बोलता है कि उसके बाद ना 30 मैच होते हैं। जब 30 मैच होंगे तो पहले कितना था मेरे पास में फाइव एक्स मैच थे, अब कितना हो गया 30 मैच। टोटल मैच कितने हो गए, 30 मैच हो गए। जो 30 मैच हुए हैं वो जो नेक्स्ट 30 मैच हुए हैं जो बताया एग्जामिनर ने, वो पाकिस्तान 30 के 30 हार जाता है, और हारने के कारण उसका जो success rate है वो 30% हो जाता है घर के घटकर। यानी कि पाकिस्तान और ये India, अब पाकिस्तान का जो success rate है वो 30% है, तो India का कितना होगा आपका 70% होगा। तो एग्जामिनर ने यही पूछा है कि दोनों के बीच में कुल कितने ओडीआई खेले गए हैं। तो देखिए पहले पाँच एक्स मैच खेलते थे, अब 30 और खेले गए, तो टोटल जो मैच खेले गए हैं वो पाँच एक्स प्लस का 30, ये टोटल मैच खेले गए हैं। अगर मैं इसका 70% निकालूं, 70% निकालूं तो ये जो वैल्यू आएगी निकल के वो किसके बराबर होगी, वो India के द्वारा जीते गए मैच के बराबर होगी। तो पहले India कितने जीत रहा है, टू एक्स, अब कितने 30 और जीत रहा है, तो टोटल India ने इतने मैच जीते तो इसके बराबर होगा। इससे मैंने इसको काट लिया, क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगा तो इसके सात पंचे पैंतीस एक्स प्लस का सात इक्कीस एक्स, सॉरी सात इक्कीस जीरो टू टेन, इसको मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी एक्स प्लस का कितना हो जाएगा 300। यहाँ से मैं इसको भेजूंगा तो पंद्रह एक्स इजकल टू में नाइन्टी हो जाएगा आपका, तो पंद्रह छः के नब्बे, एक्स की वैल्यू जो आएगी मेरे पास में छः आ जाएगी। अभी एक्स की वैल्यू छः आ गई, तो मैं इसको अगर मैं यहाँ रखूँगा, इसमें फाइव इंटू में सिक्स करूँगा तो मेरे पास में पहले खेले गए मैच आएंगे तीस, और तीस अब जो कि India ने जीत लिए हैं, तो टोटल नंबर ऑफ मैच आ जाएंगे मेरे पास में कि कितने खेले गए, वो सिक्सटी खेले गए, यानी कि ऑप्शन जो सी है वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। एक बार फिर देख लेते हैं, टोटल जो मैच खेले गए वो फाइव एक्स खेले गए, उसमें से उसमें से सिक्सटी परसेंट किसने जीते? Pakistan ने। तो फोर्टी परसेंट कितने जीते होंगे? India ने जीते होंगे। ये मैंने निकाल लिया टू और थ्री, टू एक्स और थ्री एक्स। अब उसने कहा कि भाई तीस मैच और हुए हैं और तीस मैच हुए, तीस के तीस वो India ने जीत लिए, जिसके कारण Pakistan का सक्सेस रेट थर्टी परसेंट हो गया। तो इसका मतलब है India का सक्सेस रेट कितना हो गया? सेवेंटी परसेंट हो गया। तो पहले पाँच एक्स थे, अब थर्टी मैच हो गए, तो टोटल मैच का अगर सेवेंटी परसेंट निकालूंगा मैं तो वो बराबर किसके होगा? India के विनिंग मैच के बराबर होगा। टू एक्स प्लस का थर्टी, टू एक्स पहले जीत रहा था, थर्टी अब जीत रहा है। इसको सोल्व करा तो एक्स की वैल्यू मेरे पास सिक्स आ गई। इस सिक्स को मैं इस फाइव इंटू एक्स में रखूंगा, एक्स की जगह रखूंगा, तो तीस मैच पहले खेले जाते थे, तीस अब बाद में खेले गए, तो टोटल कितने हो जाएंगे मेरे? सिक्सटी हो जाएंगे। चलिए इसको एक बार रेशो वाले मेथड से भी देख लेते हैं, ट्राई करके देख लेते हैं। ये मुझे यहाँ पे India दे रखा है और यहाँ मुझे दे रखा है Pakistan, और उसने कहा है कि Pakistan जो है वो सिक्सटी परसेंट मैच जीतता है, तो India कितना जीतेगा आपका? थर्टी परसेंट। तो इन दोनों का अगर मैं रेशो निकालूंगा तो मेरे, सॉरी, India कितना जीतेगा आपका? फोर्टी परसेंट। तो इन दोनों का रेशो निकालूंगा तो मेरे पास रेशो आएगा टू रेशो थ्री, यानी कि अगर पहले मैच पाँच हुए हैं तो उसमें से दो तो किसने जीते हैं? India ने जीते हैं, और तीन किसने जीते हैं आपके? Pakistan ने जीते हैं। अब कह रहा है कि तीस मैच और हुए हैं, यानी कि कितने मैच हुए हैं? वो कह रहा है थर्टी मैच हुए हैं, और थर्टी के थर्टी ना Pakistan हार गया है, और हारने के कारण ना उसका सक्सेस रेट जो है वो तीस परसेंट हो गया है। यानी कि इसका मतलब है तीस परसेंट का मतलब है कि Pakistan ने तीस परसेंट सक्सेस रेट तीस परसेंट है, तो India कितना होगा? सत्तर परसेंट। तो अगर मैं इन दोनों को सोल्व करूं तो India का जो मेरे पास होगा वो आपका सेवन हो जाएगा और Pakistan में कितना हो जाएगा? तीन हो जाएगा। ये दोनों तो मेरे पास कांस्टेंट है, थ्री थ्री है, बट ये देखिए India पहले टू था, अब क्या हो रहा है? सेवन हो रहा है। पहले दो मैच जीत रहा था, अब सात मैच जीते हैं उसने, सात मैच जीते हैं। तो इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस आ रहा है वो डिफरेंस कितना आ रहा है? पांच मैच का आ रहा है, यानी कि इसने दो में पांच मैच और जीते होंगे जब जाके सात बने होंगे। बट ये कह रहा है कि इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है, जो मैच खेले गए वो पांच नहीं है, वो तीस है। तो इस पांच को आप तीस बनाने के लिए किससे मल्टीप्लाई करेंगे? छः से। जिससे आप इसे मल्टीप्लाई करेंगे उसी से आप इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपको पहले खेले गए मैच आ जाएंगे यानी थर्टी। और अगर आप इन दोनों का सम करेंगे तो ये पहले वाले थे, अब कितने थे यहाँ पे? टेन। ये एज्यूमिंग थी। इस सिक्स को अगर मैं इससे मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरे अब के खेले हुए मैच आ जाएंगे, मतलब टोटल मैच खेले आ जाएंगे यानी कि साठ। यानी कि ऑप्शन जो सी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।